कर दोस्तों मैं करनल अजय सियो अजय इस्टो मानि गुरू फर्स्ट क्लोबल एस्टो फ्रेंस डिजिटल चैनल से आपसे मतखाती होता हूं आज 4 जूलाई से 2022 दोस्तों आज के अपिसोड में हम चर्चा करेंगे राशियों के अधार पर आपका नफानुकसान एग्रो कमोडिटीज में क्या संभावना है शेर बेजार में क्या संभावना बन सकती है सास्ता नौन एग्रो कमोडिटीज के अधार क्या संभावना है बन सकती जानी पुरी रिपोर्ट इस तार से सबसे पहले राशियों के अधार पर आपका नफ अनुसा भारते जोतिश में 12 राशियों को 4 ततों में डिवाइट किया गया है अगनी, प्रत्वी, वायू और जन, पांचवा तत्व वकाश इन 4 ततों में ही समावेशित है प्रत्वी तत्वी तत्वी तीन राशियां होती है एक पांचवनो यानि मेश, सिंग और धनू राशि आज आपके लिए दिन मिश्ट रहनी की संभावनाई बन सकती है एक कदम आगे, एक कदम पीछे, करू न करू, सोच लू और देख लू इस तरह की असमंजस की स्थितियां आज देखने को मिल सकती है अत्रिक साधानी रखनी आवशक होगी प्रत्वी तत्वी तत्वी होती हैं तीन राशियां ब्रश्यप, कर्निया और मकर राशी रश्चप, करनिया और मकराशी यह हैं प्रत्वीतत की राशियां आज आपके लिए दिन संभवत है मुफीद ना रहे परेशानिया बढ़ सकती हैं लिए गए निर्ने एक बार पुने जाँच ले तीन साथ यारा यानी मिधुन तुला और कुमराशी यह हैं वायुतत की राशियां मिश्चित रुख की तरफ हिशारा कर रही हैं बड़े निर्ने लेने से पहले एक बार फुने विचार कर ले चाराट बारा यहां जलतत की राशिया हैं कर्क वरश्यक और मीन राशिय दिन आपके लिए मुफिद रह सकता है शानदा रह सकता है लाब कमाने की सिती में रह सकते हैं फूर में ले गए सही निने आज आपको लाब दिला सकते हैं तो दोस्तों ये था राशियों के अधार पर आज का नफ अनुकसान अब हम चर्चा करेंगे एग्रो वाच यानि एग्रीकल्चर कमोडिटी यानि एग्रो कमोडिटी में क्या संभावनाई बन सकती है आपको याद होगा मसाले यानि जीरे एवं धनिये के उपर यानि कॉरिं मसालों के अंदर वहर आ सकती है तेजी की तेजी की लहरानी की संभावनाई बन रही है आप जीरा यानि क्यूमनीज पर नजर रखिए तेजी की संभावनाई बन सकती है कोरेंडर यानि धनिये में भी तेजी की संभावनाई से इंकानी की आजा सकता अच्छी तेजी बन सक जीरा और चीन की खरीदारी बहुत महत्वपूर्ण है जीरे के लिए क्योंकि चीन हमारा चाइना हमारा प्रमुख आयातकदेश जीरे में हैं और वहां पर अच्छी खापत होती है चाइना जीरे के आयात भारत से कर सकता है इसकी संभावना बन नहीं है इसे जीरा तेजी की रहा पकड़ सकता है धनिये के अंदर भी आज कॉरिंडर के अंदर भी आज तेजी की संभावना बन सकती है विशेश ख्याल रखें क्या ये तेजी और आगे तीन से चार दिन पांस दिन या एक हफ्ता या दस दिन या एक मेना जारी रहेगी या फिर उपरे इस तरों पर करना चाहिए है मुनाफ़ा वसुली जानि है हमारे अगले एपिसोर्ट में कि दोस्तों याद रखेगा साल 2021 के अंदर हमने आपको कहा तकी जीरा और धनी में बरसे का सोना साल 2022 में ऐसा ही हुआ 65 रुपए का धनी हां 130 रुपए हो गया दोसो रुपए की 110 120 रुपए का जीरा विकने वाला 207-20230 रुपए तक विका तो दोस्तों अग्रिम विश्लेशन आपको जब भी हमने दिया है वो अधिकतर सत्यसाबित हुए हैं तो जीरा धनी के उपर रखे नजर इसके अतरिक महतपूर्ण कमोडिटी है हल्दी यानि टर्मरिक इसके अंदर भी आज तेजी की संभावनाएं बन सकती हैं तो मसाला पैक तेजी दिखा रहा है गवार सीट के अंदर भी निचले इस तरके उपर बाउंस पैक आने की संभावनाएं बन रही हैं तो दो पर दलहन पर कॉटन का पास पर हमारे आगे शो हैं उनको आप बिलकुल देखना नब भूलें क्या तेजी आने वाली है या मंदी इसके विशेश रिसर्च हम आप तक शेर करते रहते हैं और आगे भी करते रहेंगे जो बड़े कारोबारी हैं वो हमसे संपर्खी कर सकते है यह था एग्रो कमोनिटीज का आज का विशलेशन संभावन हैं अब हम चर्चा करेंगे शेर बजार में क्या संभावन हैं पिछला सब्ता शेर बजार के लिए बहुत माकूल नहीं था चारों तरफ अफरत अफरी का महूल था और बड़े निविश्यकों को बड़ा नुकस शुरुआत होती है और पुराने गल्तियों को लोग सुधारते हैं यही निविश्यका पहला नियम में हैं आज नजर रख सकते हैं आप फर्टिलाइजर स्टॉक्स के उपर यानि खाद एवं बीच के स्टॉक्स पर आप नजर रख सकते हैं उसके अंदर RCF, नेशनल फर्टिलाइजर इन पर नजर रखी जा सकती है दोस्तों याद रखिएगा शेर बजार बहुत ही चतुर और इंटलिजन्ट गेम हैं और इस गेम के अंदर वही काम्याव होते हैं जो धहर और अपनी शम्ताओं के अधार पर काम करते हैं आप हमारा डिस्क्लेमर्स भी आपके श notification ये ओलन गर्स के अंधर भी नजर रखी जा सकती अे गुजराद केहस्पल नजर शकते हैं घ्या सांग केस्ट इंडिया पर भी नजर रखी जा सकती है अब हम चैशा करेंगे तीसरे पार्ट में नॉन्-घ्रोकमोजिटीज यानि कमोडिटीज के अंदर संभाव आज विशेज बन सकती है आप मुआद होगा कि पिछले एपिसोड में हमने आपको बुलियन के बारे में कहा था जबर्दस गिरावट दर्ज हुई और सोने चांदी ने जबर्दस गिरावट दर्ज हुई लेकिन पिछले सप्ता सोने पर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाने से गोल्ड के अंदर तेजी भी भनी तो दोस्तों अब महतफ़ून यह है कि गोल्ड के उपर इंपोर्ट ड्यूटी से क्या फरक पर सकता है इसके उपर हमारा विशेज एपिसोड हमारे चैनल पर है बिलकुर देखना ना पुलें गौरत लाब है कि भारत गोल्ड का सबसे में नहीं है और यो गो बिजर भे वो भारत का सर्व श्यष्ट नहीं लेकिन भारतिय परिवारों के अंदर पीढ़ी दर पीढ़ी से जो गोल्ड डिजर वै उसका अधि हम शामिल करें तोध भारत करिश्क का पहला समर्थ बुहिस इंदर संभात Miya भारतिय रुपया कमजोरी किया और अग्रेसर है 79 रुपी क्रॉस कर दिया है जो आल टाइम लोश्ट भाव रुपी का माना जाता है अंगिश ये अमेरिकन डॉलर आने वाले तीन से चार्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर संभवत है सरकारी प्यासो रंग लाए और भारतिय रुपया की जो कमजोरी है अमेरिकन डॉलर के वर्खलाप उसमें कुछ रुकावटा आए यानि उसमें कुछ गती धीमी हो या रुपया वापस बाउंस बैक की रह में चल सकता है आने वाले दो से तीन ट्रेडिंग सेशन के अंदर विशेश क्यार रखें दोस्तों याद रखेगा शेर बजार हो या फिर कमोडिटे बजार या फिर एग्रो कमोडिटी ये सब संभावनाओं के खेर है इसके अंदर तीवर बुद्धी तुरंत निर्णे एक बड़ा काम करते हैं दोस्तों हमारा चैनल आपको कैसा लगा अपनी प्रतिकरी आवश्य दीजेगा साथ साथ यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिलकुल नाम भूलें और शेर और लाइक भी आवश्य कीजिए All the very best, good luck, happy training